हेलो मेरे प्यारे छात्रों, आप सभी का चाहे क्लास दस के छात्र हों और चाहे क्लास बारह के छात्र हों, मैक्सिमम छात्रों का आज यूपी बोर्ड का एग्ज़ाम समाप्त हो चुका है। ठीक है, तो अब आपके मन में चल रहा होगा कि यूपी बोर्ड का जो रिज़ल्ट है कब तक आएगा। तो आप सभी को इस वीडियो में बताने वाले हैं कि यूपी बोर्ड का रिज़ल्ट कब तक आ सकता है। फ्रेंड्स, यूपी आप सभी को वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक सूचना आप सभी को बता देते हैं कि आज आप सभी के सपोर्ट एवं प्यार के वजह से आपकी जो फैमिली है दस हज़ार पहुंच चुकी है। तो आपको इसके लिए तहे दिल से शुक्रिया कि आप लोगों ने इतना प्यार एवं सपोर्ट आप लोगों ने दिखाया। ठीक है, अब चलिए आप सभी को बताते हैं कि यूपी बोर्ड का रिज़ल्ट कब तक आ सकता है। ठीक है, अब देखिए यूपी बोर्ड 2024 का रिज़ल्ट देखने से पहले आप सभी को पहला रिकॉर्ड आपको बताते हैं कि 2023 में कितने छात्र उपस्थित हुए और कितने छात्रों ने पास किया, चाहे क्लास 10 के छात्र हो चाहे क्लास 12 के छात्र हो। यूपी बोर्ड 2023 का रिज़ल्ट कब आया? देखिए 2024 का रिज़ल्ट कब आएगा इसका जो आपकी बात निर्भर करता है, ये आपका निर्भर करता है कि 2023 का रिज़ल्ट कब तक आया था, इसको जानना भी आपको ज़रूरी है। चलिए आपको बता देते हैं। देखिए चाहे क्लास 10 के छात्र रहे हों चाहे क्लास 12 के छात्र रहे हों, उन सभी का रिज़ल्ट 25 अप्रैल को एक बज के तीस मिनट पे आपका रिज़ल्ट यूपी बोर्ड के द्वारा जारी कर दिया गया था, जिसमें दसवीं के छात्रों जो पास हुए थे 89.78 प्रतिशत तक छात्र पास हो गए थे, जबकि बारहवीं के जो छात्र जो पास हुए थे 72.83 प्रतिशत पास हुए थे। तो आप देख सकते हैं कितना डिफरेंट है। तो हाई स्कूल में जितने भी छात्र रहते हैं मैक्सिमम छात्र पास होते हैं, और इंटर में जो होते हैं मैक्सिमम छात्र देख लीजिए हाई स्कूल की तुलना में कम पास होते हैं। ठीक है, तो ये आपका था कि दसवीं में कितने छात्र पास हुए थे और बारहवीं में कितने छात्र पास हुए थे। देखिए 89.78 का मतलब ये होता है कि 100 में इतने लड़के पास हुए थे। तो आप जितने छात्र जैसे 55 लाख से ऊपर छात्र परीक्षाएं देते हैं तो उसमें से 55 प्रतिशत निकाल सकते हैं। मतलब आप प्रतिशत में देखिए 89.78 और इंटर का 72.83 प्रतिशत पास हुए। अब चलिए आप सभी को बताते हैं कि यूपी बोर्ड 2024 का रिज़ल्ट कब आ सकता है। यहाँ पे देखिए रिज़ल्ट दसवीं के छात्र चाहे बारहवीं के छात्र हों। अब देखिए आप सभी को बता दें कि मैक्सिमम छात्रों का जो है पेपर तो आज 7 मार्च को समाप्त हो गया है, लेकिन अभी कुछ छात्रों का जैसे जिनका इलेक्ट्रीशियन या कन्नड़ या गुजराती भाषाएं हैं उनका जो परीक्षाएं हैं 9 मार्च तक चलने वाला है। तो 9 मार्च का आपका यूपी बोर्ड का एकदम यूपी बोर्ड का जो पेपर है अगर एकदम समाप्त हो जाएगा तो 9 मार्च को पेपर क्या होगा आपका समाप्त होगा। तो मैक्सिमम सात छात्रों का 7 मार्च को समाप्त हो गया, लेकिन कुछ छात्रों का भी पेपर 9 मार्च को समाप्त होगा, चाहे वो क्लास 12 के कुछ छात्र रहेंगे उसमें कुछ आ, क्लास 10 के, तो 10 और 12 के कुछ छात्रों को होगा। अब देखिए, जब जैसे ही आपका 9 मार्च को एग्ज़ाम आपका समाप्त होगा, उसके तुरंत बाद आपकी क्या होगी, कॉपी चेकिंग प्रारंभ होगा। कॉपी चेकिंग कब होगा? 9 मार्च के बाद ही आपका कॉपी चेकिंग प्रारंभ होता है। और ये कॉपी जो चेक होता है लगभग में आपका ये कॉपी 20 से 25 दिन में कॉपी चेक हो जाता है। ठीक है, 20 से 25 दिन लगता है कॉपी चेक होने में, तो आपको 20 से 25 दिन में कॉपी पूरा चेक हो जाएगा। अब देखिए, इस साल जो छात्र नामांकन रजिस्ट्रेशन अपना कराए थे, 55 लाख से अधिक छात्रों ने नामांकन कराए थे। उसमें से कितने छात्रों ने एग्ज़ाम छोड़ दिया और कितने छात्रों ने एग्ज़ाम दिया, लेकिन जो नामांकन हुआ था 55 लाख प्लस छात्रों ने नामांकन किया था। ठीक है, तो ये कुछ इसके रिकॉर्ड हैं। अब चलिए आप सभी को बताते हैं कि आप सभी का रिजल्ट कब तक आ सकता है। यूपी बोर्ड 2024 रिजल्ट 10 और 12, इन सब का जो रिजल्ट है आप सभी का अप्रैल के अंतिम सप्ताह में, ठीक है, अप्रैल का जो लास्ट सप्ताह होगा उसमें आएगा, या चुनाव की वजह से या किसी कारणवश से लेट होता है तो मई माह के पहले सप्ताह में आपका रिजल्ट हंड्रेड परसेंटेज आ जाएगा। ठीक है, तो इसके करीब अप्रैल के अंतिम सप्ताह में या मई के पहले सप्ताह में आप सभी का क्या हो जाएगा, रिजल्ट जारी हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, आप सभी का एग्ज़ाम बहुत अच्छा गया होगा ऐसा मानते हैं हम। और आप सभी अब क्या कीजिए, थोड़ा सा आप आनंद लीजिए, जाइए शादी में अटेंड कीजिए। इसके अलावा कहीं भी आपको घूमना फिरना है जाके घूम फिर लीजिए। ठीक है, आपके बाद आज से आपका क्या हो जाएगा, जो टेंशन है बहुत ख़त्म हो जाएगा। तो फ्रेंड देखिए, ये कुछ आपको इम्पोर्टेंट जो रिज़ल्ट डेट के बारे में था आप सभी को बता बताए हैं। इसलिए कि आप पेपर देने के बाद तुरंत छात्रों के मन में ये चलने लगता है कि रिज़ल्ट कब आएगा कब आएगा। तो आप सभी को 2023 से कंपैरिजन करते हुए 2024 का आपको बताए हैं, आपको 100 परसेंटेज इसी के आसपास में रिज़ल्ट देखने के लिए मिलेगा। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें।